उघरे अंत न होई निबाहू, काल नेमी जिमी रावण राहु। धोखे का काम अधिक समय तक नहीं चलता है, अंत में खुल ही जाता है, जैसे कि काल नेमी रावण और राहु के साथ हुआ। अब चीन ने क्या भूटान पर हमला कर दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ रूस में भारत ने ये क्यों कहा कि चीन के साथ आगे क्या होने वाला है, यह कहना मुश्किल है। रूस में चीन के लिए भारत ने ऐसा कौन सा ऐलान कर दिया है और एक ही हफ्ते में Australia चीन को ऐसा कौन सा झटका देने वाला है जिसे वह बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। माना जा रहा है Australia का यह चीन पर सबसे बड़ा वार है। जानेंगे इन खबरों को विस्तार से। महामारी के समय ही Australia और चीन के बीच कुत्ते बिल्ली सी लड़ाई शुरू हो गई थी। चीन एक के बाद एक कूटनीति का हथियार दागे जा रहा था Australia के ऊपर, और Australia भी ईंट का जवाब बिल्कुल पत्थर से दे रहा था। इन सब के बीच में अगर Australia की कोई मदद कर रहा था तो वो था भारत। जैसे कि चीन ने Australia से कोयला खरीदना बंद कर दिया और Australia का कोयले के व्यापार का एक बड़ा हिस्सा चीन को ही जाता था। तब Australia की मदद के लिए भारत आगे आया और भारत ने चीन की जगह ले ली और वही कोयला भारत खरीदने लगा। फिर कई तरह के प्रतिबंध लगाकर चीन Australia को डराने की कोशिश करने लगा, लेकिन इन सब के बावजूद Australia नहीं डरा और अब Australia ने चीन के कमर तोड़ने की ओर कदम भी बढ़ा दिया है और ऐलान भी कर दिया है। दरअसल Australia और चीन के बीच एक बेल्ट एंड रोड डील हुई थी और यह डील हुई थी Australia के सबसे आबादी वाले विक्टोरिया की सरकार और चीन के बीच। लेकिन अब Australia के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने ये निर्णय लिया है कि इस डील में उसे कोई लाभ नहीं दिख रहा है। उन्होंने उन्होंने सीधे ये कहा कि मैंने इस डील के लाभ नहीं देखे हैं। अगर लाभ है तो वो क्या है, उनके लिए क्या भुगतान किया गया था। मेरे पास कई ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके सवालों के जवाब नहीं है, इसलिए Australia अब इस समझौते को रद्द करेगा। वैसे Australia ने इसे लेकर बिल्कुल इशारा चीन को दे दिया है और एक हफ्ते के अंदर Australia यह निर्णय ले लेगा कि उसे अब चीन के साथ बीआरआई प्रोजेक्ट में काम नहीं करना है। वैसे दुनिया भर में बदनाम चीन के साथ तो ये होना ही था, अभी Australia ने करा है, अब आगे और भी देश करेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ चीन ने भारत के बेहद खास और रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण भूटान के ऊपर क्या हमला करने की कोशिश करी। आपको याद होगा अभी दो चार दिन पहले ही म्यांमार में अचानक से तख्ता पलट हो गया और तख्ता पलट होने के बाद जब म्यांमार की जनता सड़कों पर उतरी है तो वो सीधे सीधे चीन को ही उत्तरदायी ठहरा रही है और उनका ये कहना है कि म्यांमार में हुए तख्ता पलट का जिम्मेदार चीन है। वैसे चीन ने तो इस चीज से इनकार किया है, लेकिन कहीं न कहीं सच्चाई इसी की तरफ इशारा भी कर रही है। म्यांमार को लपेटे में लेने के बाद अब उसका अगला निशाना बना था भूटान। द भूटानीज में छपी एक खबर के अनुसार कल शाम जब ऑफिस का टाइम खत्म हो गया तो रॉयल भूटान पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट के जज तरसिंग और जिला न्यायाधीश येसी दोरजी को हिरासत में ले लिया। न्यायाधीश तरसिंग को उनके घर से हिरासत में लिया गया। इसके अलावे royal bodyguard commandant brigadier Thinley Tobgay को भी पकड़ा गया। कारण क्या था? तो कारण यह था कि इनके ऊपर आरोप लग रहा है कि भूटान में ये तख्ता पलट करने की कोशिश कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर जज, सैन्य अधिकारी और जिला जज ये मिलकर प्लान बना रहे थे। इन लोगों का आरोप है कि वे भूटान के चीफ जस्टिस, सेना प्रमुख और वरिष्ठ कानून अधिकारियों को पद से हटाना चाह रहे थे। हिरासत में लिए गए सभी लोगों से पूछताछ की जा रही है। भूटान की सरकारी अखबार कुएंसल के अनुसार भूटान पुलिस ने बुधवार को सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज कुएनले तरसिंग को और पूर्व सैन्य अधिकारी, पूर्व royal guard commander brigadier Thinley Tobgay और येसी दोरजी जो कि सहयोगी जज हैं, इनको पकड़ा। आपको बता दें, भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में जब जस्टिस एस एस बोबड़े नवंबर 2019 को शपथ ले रहे थे, तब जस्टिस तरसिंग भी उस समारोह में मौजूद थे। जस्टिस तरसिंग ने हाल ही में कहा था कि उन्होंने बॉम्बे विश्वविद्यालय से कानून की पढ़ाई की थी। रिपोर्ट में आगे ये कहा जा रहा है कि कथित आपराधिक साजिश का मामला तब सामने आया जब कुछ महीने पहले गिरफ्तार की गई एक महिला ने षड्यंत्रकारी रिश्तों का खुलासा किया। तीनों कथित तौर पर आरबीआई के मुख्य परिचालन अधिकारी, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और सर्वोच्च न्यायालय के अटार्नी जनरल या रजिस्ट्रार जनरल बनना चाहते थे। अब कहा यह जा रहा है कि इन सारी घटनाओं के पीछे भी चीन का हाथ नजर आ रहा है। क्योंकि भूटान भारत के लिए बहुत मायने करता है, ऐसे में भूटान में भी अव्यवस्था फैलाकर चीन इसका इस्तेमाल अपने फायदे के लिए करना चाह रहा था। वैसे अगर कहीं भी इसमें सच्चाई है तो भारत को खबरदार रहने की जरूरत है। वैसे भारत इस बात को बहुत अच्छे से समझता है। आपको बता दें, भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला आजकल दो दिनों की यात्रा पर रूस पहुंचे हैं। जब वहां पर उनसे कई तरह के सवाल किए जाने लगे तो उन्होंने बड़े बेबाक ढंग से जवाब दिया है। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने कहा कि चीन के साथ भारत के संबंध जटिल हैं और यदि सीमावर्ती इलाकों में चीन इसी तरह से करता रहा तो दोनों देशों के बीच कभी भी सामान्य रिश्ते नहीं बनेंगे। श्रृंगला ने diplomatic academy of Russian ministry of foreign affairs द्वारा आयोजित एक बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि इन दोनों बड़े एशियाई देशों के बीच अगर संबंध को सामान्य होना है तो स्थिति पर भी निर्भर करता है। उन्होंने कहा कि हमने चीन में हमारे मित्रों से कहा है कि यदि सीमावर्ती इलाकों में शांति नहीं है तो हमारे बीच कभी भी अच्छे संबंध नहीं हो सकते हैं और ये तो बिल्कुल समय पर और स्थिति पर ही निर्भर करेगा कि स्थिति क्या चाह रही है। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता है कि हमारे जवानों की जान जाए, सीमा पर अतिक्रमण की स्थिति हो और इसके बावजूद हमारे बीच सामान्य संबंध रहे। भारत और चीन की सेनाओं के बीच पिछले साल मई से पूर्वी लद्दाख में सीमा पर गतिरोध बना हुआ है। श्रृंगला ने आगे कहा कि पिछले कुछ दिनों से भले ही हमने सीमा से बलों को पीछे हटाने की प्रक्रिया शुरू की हो, लेकिन चीन के साथ भारत के संबंध जटिल है। उन्होंने आगे धोते हुए ये कहा कि 1980 के दशक में दोनों देशों ने फैसला किया था कि वे सीमा संबंधी मामलों में मतभेदों को दूर करेंगे और आपस में सहयोग करेंगे, लेकिन सीमा पर हम दोनों की सोच एक जैसी नहीं है। पिछले साल भारत की सीमा पर चीनी बलों की बड़ी संख्या में मौजूदगी और जिस तरह से अतिक्रमण की कोशिश की गई, ये भारत भूल नहीं सकता है। साथ ही साथ श्रृंखला ने आगे भी साफ कर दिया कि आगे क्या होगा चीन के साथ, ये कहना मुश्किल है। जाहिर सी बात है, रूस में बैठकर चीन को संदेशा भेज दिया है भारत ने और चीन भी अब यह समझता है कि भारत अब पीछे नहीं हटेगा, बल्कि अपनी रक्षा क्षेत्र में काफी आगे जाएगा। वैसे जिस तरीके से भारत के विदेश सचिव रूस पहुंचे हैं, ऐसे समय में एक अलग परिस्थिति देखने को जरूर मिल रही है। एक तरफ जहां विदेश सचिव रूस में है तो वहीं दूसरी तरफ सीमा पर से चीनी सैनिक पूरी तरीके से हट रहे हैं। अब तो कहा यह भी जा रहा है कि इन सब के पीछे जहां बाइडेन का दबाव है तो वहीं रूस का भी दबाव है चीन के ऊपर। साधारण भाषा में कहें तो भारत ने रणनीति में, कूटनीति में चीन को बड़ी मात दे दी है। वैसे आपको क्या लगता है, चीन के लिए भारत ने जो ये कहा वह क्या सही है? क्या भारत और चीन के रिश्ते कभी भी सामान्य नहीं हो सकते हैं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।